हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप Free में पैन कार्ड कैसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड, इस video में आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने घर बैठे अपने MOBILE से ही Free में पैन कार्ड बना सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। फ्रेंड, बहुत सारे लोगों के मन में ये डाउट होगा कि क्या Free में पैन कार्ड बनेगा या नहीं बनेगा। तो यहाँ इस video में आपको लाइव प्रूफ करके दिखाऊंगा कि यहाँ पर Free में पैन कार्ड बन चुका है और आप भी अपने घर बैठे अपने MOBILE से ही बना सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। Video को शुरू करने से पहले फ्रेंड, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड, चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, Free में पैन कार्ड बनाने के लिए आपको e filling के पोर्टल पे आ जाना होगा। इसका लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से क्लिक करके सीधे आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे। यहां पर आने के बाद देख सकते हैं बहुत सारा यहाँ पे क्विक लिंक जो है इस पे, इसी में आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट ई पैन, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना होगा। और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं गेट न्यू ई पैन, उसके बाद यहाँ पे लिखा है गेट न्यू ई पैन पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये बोल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार स्टेप दिए गए हैं। एंटर आधार नंबर, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है। उसके बाद एक आपके रजिस्टर्ड MOBILE नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी वैलिडेट करना है। उसके बाद वैलिडेट आधार डिटेल्स और उसके बाद select and update PAN details. बस चार स्टेप में आपका जो pan card है वो बन जाएगा। कुछ भी करने की जरूरत नहीं, केवल आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद ये जो चेक मार्क है इस पे आपको क्लिक करना होगा और कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सब कुछ भर के। तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं मैंने आधार नंबर डाल दिया, चेक मार्क लगा दिया, उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर दे रहा हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं लोडिंग ले रहा है और यहाँ पर देख सकते हैं ओटीपी वैलिडेशन। तो आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पर देख सकते हैं चेक मार्क, चेक मार्क लगा करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। फिर से लोडिंग लिया और यहाँ पर देख सकते हैं लिख रहा है चेक your phone. तो आपके रजिस्टर्ड MOBILE जो आधार कार्ड में MOBILE नंबर लिंक रहेगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल करके और फिर से आपको चेक बॉक्स जो है उसमें चेक मार्क लगा करके और कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं जल्दी से ओटीपी को डाल दे रहा हूँ। ओटीपी डालने के बाद चेक मार्क लगा करके कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और अभी ये आगे बढ़ जाएगा। तो देख सकते हैं थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड आपका फोटो वगैरह, आधार नंबर, नेम आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा, सब कुछ यहाँ पे आ जाता है। और यहाँ पर देख सकते हैं सारा डिटेल आ जाएगा। तो चेक मार्क लगा करके फिर से आपको कंटिन्यू कर देना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह से आ जाएगा, तो आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और यहाँ पर देख सकते हैं लिख रहा है your request for e PAN has been submitted successfully. यहाँ पर आपका जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है इसको एसएमएस के जरिए सेंड कर दिया गया है आपके मोबाइल नंबर पर। तो फ्रेंड यहाँ पर जो हमारा pan card है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं लिख रहा है गो टू लॉग इन, तो यहाँ से आपको आपको बैक कर लेना होगा। तो यहाँ से मैं बैक कर ले रहा हूँ और यहाँ से मैं बैक करने के बाद देख सकते हैं फिर से मैं ई स्टैंड ई पैन पर क्लिक कर दे रहा हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर लोडिंग ले रहा है और लोडिंग लेने के बाद अभी देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपने pan card तो बना लिया, उसे डाउनलोड करने के लिए कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा डाउनलोड वाले पर। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना होगा। आधार नंबर डालने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आ जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल के कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा फिर से लोडिंग लिया और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिख रहा है कि 13 अगस्त को मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है, request for new e PAN allotment submitted, यहाँ पे सबमिट किया गया और यहाँ पर पेंडिंग शो कर रहा है, यहाँ पर मतलब अभी बना नहीं है। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि thank you for using e PAN service, we are validating your details, please check after an hour, मतलब कुछ देर के बाद आप ट्राई कीजिए, कुछ घंटे के बाद। तो फ्रेंड 2-3 घंटे बाद या एक दिन के बाद फिर से आपको यहाँ पे आना होगा और इंस्टेंट ई पैन पर आपको क्लिक कर देना होगा। देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टेंट ई, ई पैन लिखा है, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं चेक स्टेटस डाउनलोड फाइन, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। फिर से आपको यहाँ पे आधार नंबर डालना होगा और आधार नंबर पे जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड रहेगा उस पर ओटीपी आएगा। उस यहाँ पर चलिए मैं आपको डाउनलोड करके भी दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे आधार नंबर मैंने डाल दिया। आधार नंबर डालने के बाद कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। पे क्लिक करने के बाद हमारे मोबाइल पर ओटीपी आ चुका है। उस ओटीपी को डालने के बाद कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं 13 अगस्त को मैंने यहाँ पे बनाया भी था, मतलब सबमिट किया था और 13 अगस्त को ही हमारा जो pan card है वो सक्सेसफुली यहाँ पे बन चुका है e pan card. और यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड ई पैन लिखा है, तो इस पर मैं क्लिक करके यहाँ पे डाउनलोड कर दिया हूँ। अगर आपको देखना है अपना pan card तो व्यू ई पैन पर क्लिक करके आप pan card को देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने डाउनलोड कर दिया। इस पीडीएफ को मैं ओपन कर दे रहा हूँ और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपका पासवर्ड मांगेगा, तो आप अपना जन्म तिथि डाल दीजिएगा। जैसे जन्म तिथि है कि मान लीजिए एक एक दो हज़ार एक, तो आपको जीरो एक जीरो एक दो हज़ार एक लिख देना होगा। उसके बाद सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपका pan card बन के आ जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं आपका फोटो वगैरह सब कुछ आ जाएगा। इसको मैं हाइड करके रखा हूँ सिक्योरिटी रीजन की वजह से और यहाँ पे आपका pan card बन के रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से आप यहाँ पे उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसे अगर आप प्रिंट करना चाहें तो आप प्रिंट करके भी रख सकते हैं।
तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से Free में पैन कार्ड बना सकते हैं। यहाँ तो फ्रेंड यहाँ पर मैंने आपको दिखाया कि 13 अगस्त को ही मैंने अप्लाई किया और 13 अगस्त को ही वहाँ पे लिख रहा था कि वहाँ पे आपका pan card बन चुका है। तो फ्रेंड अगर आप भी अपना तुरंत pan card बनाना चाहते हैं तो आप भी अपना pan card अपने MOBILE से ही बना सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।